नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Keys to Success में। आज का हमारा टॉपिक है Unit 6। Unit 6 का टेस्ट देखेंगे, ठीक है। इसके अलावा अब हमने पूरे टॉपिक को कवर कर लिए गए, सारी यूनिट के टेस्ट डाल दिए गए। आप जाकर के पूरी प्लेलिस्ट चेक कीजिए, जो जो प्लेलिस्ट आपने अभी तक नहीं विजिट की है उसे विजिट कर लीजिएगा और देखिएगा। आप जब देखेंगे वीडियो तो आपको ऐसा एहसास होगा कि जो भी क्वेश्चन डाले गए बहुत अच्छे डाले गए और जो कि आपको निश्चित ही एग्जाम में मदद करेंगे, ठीक है। तो जल्दी से शुरू करते हैं इसे और कोशिश करेंगे कि 10 मिनट के अंदर अंदर इसे ख़त्म कर दें, ठीक है। जैसे कि आप सभी को पता है कि हम हमारा पैटर्न होता है, क्वेश्चन को पढ़ते सीधे आंसर बताते हैं, व्याख्या के ऊपर नहीं जाते हैं क्योंकि व्याख्या का समय नहीं है और व्याख्या की ज़रूरत भी नहीं है आप लोगों को, क्योंकि आप सब लोग पढ़ के बैठे हुए हैं, ठीक है। जो भी चीज़ होती है अगर कुछ पूछा जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, या किसी भी क्वेश्चन में डाउट होता है तो आप डाउट अपना कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, उसे पिन कर दिया जाएगा, जिससे कि सभी को पता चल जाए कि इसका सही आंसर क्या होगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन देखते हैं आज का, केंद्र में द्वैत शासन किस अधिनियम के तहत लगाया गया? भारत सरकार अधिनियम 1935। संविधान सभा की संघ संविधान समिति का अध्यक्ष कौन था? जवाहरलाल नेहरू। भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? उद्देशिका। भारत का संविधान कब लागू हुआ? 26 जनवरी 1950। भारतीय संविधान के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? B R Ambedkar. Bharat का संविधान दिवस कब मनाया जाता है? 26 नवंबर। कौन सा सुमेलित नहीं पूछा जा रहा? भाग 5 जो कि गलत है, मूल कर्तव्य बोला जा रहा है, यह संघ के प्रशासन से संबंधित है। इसमें अनुच्छेद 51 से 151 तक उल्लेख मिलेगा आपको, ठीक है। और ये सबसे बड़ा भाग है संविधान का। नेक्स्ट देखते हैं इसके बाद, मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? अनुच्छेद 24। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 ए में किस अधिनियम का उल्लेख किया गया है? शिक्षा का अधिकार। किसने मूल कर्तव्य के संबंधित प्रावधानों को भारत के संविधान में जोड़ा? स्वर्ण सिंह समिति। समान नागरिक संहिता किस राज्य में लागू है? गोवा एकमात्र राज्य है। भारतीय संविधान में नीति निर्देशक तत्व के समावेशन का उद्देश्य क्या है? सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र। कार्यपालिका न्यायालय के पृथक्करण का सिद्धांत संविधान के किस भाग में वर्णित है? नीति निर्देशक तत्व। कौन सा अनुच्छेद संबंधित है उससे, ये बताइएगा कमेंट में। गांधीवादी सिद्धांत भारतीय संविधान के किस भाग में है? भाग 4 में। भारतीय संविधान के मौलिक कर्तव्य किस देश से लिए गए? सोवियत संघ। संसदीय शासन में वास्तविक कार्यपालिका शक्ति किसके पास होती है? प्रधानमंत्री। किस अनुच्छेद के तहत सर्वोच्च न्यायालय से राष्ट्रपति परामर्श मांग सकता है? अनुच्छेद 143। भारत के राष्ट्रपति का चुनाव किस प्रकार का होता है? उपयुक्त में से कोई नहीं, क्योंकि इनका चुनाव निर्वाचक मंडल द्वारा होता है, एकल संक्रमणीय समानुपातिक मत प्रणाली के द्वारा, ठीक है। केंद्र केंद्र की मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? लोकसभा। संविधान का निन्यानवेवां संविधान संशोधन किससे संबंधित है? राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग, जिसे रद्द कर दिया था सुप्रीम कोर्ट ने। भारतीय संविधान में पहली बार संशोधन कब हुआ? 1951। इससे कौन सी अनुसूची संबंधित है बताइएगा। चौहत्तरवें संविधान संशोधन का संबंध है नगरपालिका। कौन सा संशोधन अधिनियम मिनी संविधान माना जाता है? बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1976। किस संवैधानिक संशोधन विधेयक द्वारा संसद ने मतदान की आयु को कम करके 21 से 18 वर्ष कर दिया? इकसठवां 1989 की बात की जा रही है। किस एक अधिनियम के अंतर्गत अंग्रेजों ने भारत में पहली बार सांप्रदायिक निर्वाचक मंडल प्रणाली को आरंभ किया? भारत सरकार अधिनियम 1909। लॉर्ड मिंटो थे इस समय गवर्नर, ठीक है। भारत के संविधान में संशोधन का प्रस्ताव कौन प्रस्तुत करता है? केवल संसद। कौन सा अनुच्छेद संविधान की संशोधन प्रक्रिया से संबंधित है? 368।
अब तक प्रस्तावना में कितनी बार संशोधन हो चुका है? केवल एक बार, जिसमें क्या जोड़ा गया है? समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय संविधान के अंतर्गत संपत्ति का अधिकार है, वैधानिक अधिकार। किसने भारत के कार्यकारी राष्ट्रपति के रूप में कार्यभार संभाला? एच एम हिदायतुल्ला। मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? प्रधानमंत्री। आपातकालीन परिस्थितियों की घोषणा करने का अंतिम अधिकार किसका है? राष्ट्रपति के पास। राष्ट्रपति ने कितनी बार राष्ट्रीय संकट की घोषणा की है? तीन बार। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग चलाया जा सकता है? अनुच्छेद इकसठ। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है संसद के प्रति। राष्ट्रपति को निम्न में से किस मामले में संपूर्ण वीटो का अधिकार प्राप्त है? साधारण विधेयक। एक उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्यागपत्र संबोधित करता है राष्ट्रपति को। भारत में चलित न्यायालय की अवधारणा लाई है एपीजे अब्दुल कलाम ने। भारत का सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय है, इसका आशय क्या है? इसके सभी निर्णयों का साक्ष्यात्मक मूल्य होता है और इस पर किसी भी न्यायालय में प्रश्न चिन्ह नहीं लगाया जाएगा, ठीक है। नाबार्ड किसका नाम है? कृषि सहायक विशिष्ट बैंक। भारत में दशमलव मुद्रा प्रणाली कब से शुरू हुई? अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन। किस बैंक द्वारा किसानों को दीर्घकालीन वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है? भूमि विकास बैंक। स्थापना वर्ष सुमेलित करना है, कौन कोड का मिलान करना है तो देख लेते हैं कौन सा क्या हो जाएगा। भारतीय औद्योगिक वित्त निगम कब हो जाएगा? उन्नीस सौ अड़तालीस हो जाएगा। भारतीय लघु उद्योग विकास निगम क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ नब्बे, सीट भी बोला जाता है जिसे। इसके बाद क्या है? भारतीय जीवन बीमा हो जाएगा उन्नीस सौ चौंसठ और भारतीय औद्योगिक विकास बैंक हो जाएगा उन्नीस सौ छप्पन, ठीक है। दस महारत्न कंपनियां, उनके ईयर देख लीजिएगा, उनका हेडक्वार्टर जरूर देख लीजिएगा। और अगर करंट में अगर उनका कोई चीफ चेंज हुआ है तो उसे जरूर देखिएगा, क्योंकि वहीं से क्वेश्चन बनते हैं। भारत में नई आर्थिक नीति कब शुरू हुई? 1991। भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण के अग्रदूत किसको कहा जाता है? मनमोहन सिंह। भारत में नियोजित अर्थव्यवस्था आधारित है, किस सिद्धांत पर आधारित है? मिश्रित व्यवस्था पर। भारत में विशेष आर्थिक क्षेत्र क्या बढ़ाने के लिए स्थापित किए गए? विदेशी निवेश। भारतीय रिजर्व बैंक है केंद्रीय बैंक। व्यापारिक बैंक द्वारा जनित साख का नियंत्रण कौन करता है? भारतीय रिजर्व बैंक। भारत में किस प्रकार की वाणिज्यिक बैंकिंग व्यवस्था है? शाखा बैंकिंग। भारत सरकार ने देश के चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया था जुलाई उन्नीस सौ उनसत्तर। भारत में एक रुपए के नोट तथा सिक्के और छोटे सिक्के जारी किए जाते हैं भारत सरकार द्वारा। मुद्रा है सभी संपत्तियों में सर्वाधिक तरल। भारत में पहला बैंक कौन सा है? बैंक ऑफ हिंदुस्तान। ईयर बताइएगा कमेंट करके, सत्रह सौ छियासी है कि अठारह सौ इक्यासी है। ग्रेसम नियम संबंधित है मुद्रा के संचालन से। और अगर जो भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है उसका आंसर आपको दिमाग में नहीं आ रहा है याद, तो आप उसको तुरंत जाकर के गूगल कर लीजिए, उससे क्या होगा आपके दिमाग में सेट हो जाएगा वो हमेशा के लिए, ठीक है। इसलिए पूछा जाता है कोई भी आंसर, ताकि अगर आपको नहीं पता तो वो पता चल जाए और आप अगर वो एग्जाम में पूछा जाए तो आपको बने, ठीक है। किसको अर्थशास्त्र का पितामह कहा जाता है? एडम स्मिथ। बुक बताइएगा कौन सी है? वेल्थ ऑफ नेशन है, मैं ये बता देता हूँ। किस बैंक ने अपना नाम बदलकर एक्सिस बैंक रखा गया? यूटीआई। स्थापना कब हुई? 1964 में, ठीक है। भारत का संघीय न्यायालय निम्नलिखित में से किस वर्ष में स्थापित किया गया? 1937। सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना पद त्याग कर सकता है पत्र लिखकर किसको? राष्ट्रपति को। सर्वोच्च न्यायालय में सेवानिवृत्ति की आयु क्या है? पैंसठ वर्ष। संसद के सूचना अधिकार अधिनियम को भारत के राष्ट्रपति की स्वीकृति प्राप्त हुई है पंद्रह जून 2005 को।
प्राकलन समिति संसद के किस सदन के सदस्यों से गठित होती है? लोकसभा के सदस्य। कितने सदस्य होते हैं? तीस। राज्यसभा का इसमें कोई भी सदस्य नहीं होता। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? लोकसभा का अध्यक्ष। संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? स्पीकर। अध्यक्ष मतलब भारतीय संसद बनती है किससे? लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। कौन सा अनुच्छेद संबंधित है इससे बताइएगा कि राष्ट्रपति भारतीय संसद का अभिन्न अंग है, ये बताइएगा कौन सा अनुच्छेद में। इससे आपका तैयारी का लेवल पता चल जाता है कि आप कितना डीपली पढ़ते हैं। राज्यसभा के चुनाव के लिए अपेक्षित न्यूनतम आयु क्या है? तीस वर्ष। भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद संसद को राज्य सूची के विषय के संबंध में विधि बनाने की शक्ति प्रदान करता है? अनुच्छेद दो सौ उनपचास और अनुच्छेद तीन सौ बारह में क्या अखिल भारतीय सेवाओं के संबंध में शक्ति प्राप्त है राज्यसभा को। भारत द्वारा सबसे अधिक विदेशी मुद्रा किस वस्तु के आयात पर की जाती है? पेट्रोलियम पदार्थ। भारत में स्वतंत्र व्यापार क्षेत्रों की स्थापना की गई है, उद्देश्य पूछा जा रहा है निर्यात उद्योगों के संवर्धन के लिए। विशेष आर्थिक क्षेत्र सेज नीति घोषित की गई अप्रैल 2000 और सबसे पहले किस देश ने की थी? चीन ने। एशिया का प्रथम निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र उन्नीस सौ पैंसठ में स्थापित हुआ कांडला। निजी क्षेत्र का प्रथम निर्यात प्रक्रिया क्षेत्र स्थापित किया गया सूरत में। विशेष आर्थिक क्षेत्र अधिनियम प्रभावी हुआ 2006 में। कौन एक सेज विशेष आर्थिक क्षेत्र का उद्देश्य नहीं है? विदेशी निवेश को हतोत्साहित करना। हतोत्साहित क्यों करेंगे? प्रोत्साहित करेंगे, ठीक है। आयात निर्यात बैंक का गठन किया उन्नीस सौ बयासी। एग्जिम बैंक की बात की जा रही है, इनके हेड अभी चेंज हुए हैं, जाकर के जरूर देखिएगा। भारत की कौन सी संस्था निर्यात व्यापार के जोखिम का बीमा करती है? निर्यात गारंटी निगम। अदृश्य निर्यात का अर्थ होता है सेवाओं का निर्यात। एंट्री पोर्ट व्यापार से तात्पर्य है निर्यात के लिए आयात की गई वस्तु। भुगतान संतुलन शब्द का प्रयोग किसके संदर्भ में किया जाता है? आयात निर्यात। भारत में कौन सा क्रेडिट रेटिंग एजेंसी? उपरोक्त सभी मतलब क्रिसिल, केयर, इकरा। तो इन सभी का ईयर देखिएगा जरूर जाकर, कब स्टेब्लिश हुई और इनके फुल फॉर्म जरूर देखिएगा। काली मुद्रा है या अवैध आय है जिस पर आयकर नहीं दिया जाता, ठीक है, ब्लैक मनी बोला जा रहा है जिसे। और स्विस बैंक कहाँ स्थित है ये देखिएगा, क्योंकि उसमें भारतीयों का जो पैसा है वो काफ़ी हद तक बढ़ गया है, सेवेंटी टू सेवेंटी सिक्स के आसपास कुछ परसेंटेज इसमें बढ़ा हुआ है, ठीक है। भारत में मुद्रा संबंधी नोटों के निर्गमन प्रणाली आधारित है न्यूनतम कोष प्रणाली। भारत में बैंकों द्वारा प्राथमिक क्षेत्र से तात्पर्य किसको ऋण देने से है? उपयुक्त सभी, मतलब कृषि, दुर्बल वर्ग, लघु एवं छोटे उद्यम। भारत में मुद्रा एवं साख का नियंत्रण किया जाता है भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा। सेबी का फुल फॉर्म पूछा रहा है, security and exchange board of India. National stock exchange की स्थापना कब हुई? 1992। कौन सी संस्था भारत में सहयोग निधियों का नियमन करती है? सेबी। सेबी अधिनियम पारित कब हुआ? 1992 में। इसे वैधानिक दर्जा दिया गया। और स्थापना कब हुई आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। भारत के शेयर बाजार के कार्य को नियंत्रित करता है सेबी। भारतीय रिजर्व बैंक का लेखा वर्ष है जुलाई से जून। संविधान में संशोधन की पहल की जा सकती है संसद के किसी भी सदन में। किस संशोधन के तहत ओबीसी को शिक्षण संस्थाओं में प्रवेश हेतु 27% का आरक्षण दिया गया? तिरानवेवां संविधान संशोधन अधिनियम। संविधान का बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम संबंधित है दल बदल से। संविधान सभा के सम्मुख संविधान की प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा? जवाहरलाल नेहरू। संविधान सभा के सम्मुख संविधान की प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा? जवाहरलाल नेहरू। संविधान सभा का गठन कब हुआ? दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस।
भारतीय संविधान सभा का गठन किया गया था। कैबिनेट मिशन योजना उन्नीस सौ छियालीस के अंतर्गत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 1935 के अधिनियम द्वारा स्थापित संघ में अवशेष शक्तियाँ किसको दी गई थी? गवर्नर जनरल को। भारतीय संविधान के निर्माण के समय संवैधानिक सलाहकार कौन थे? बी एन राव। भारत का संविधान अंगीकृत एवं अधिनियमित हुआ था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को। भारतीय संविधान सभा के कुल कितनी महिला सदस्य थी? पंद्रह। ठीक है, और अभी कितनी सदस्य हैं आप बताइएगा कमेंट करके। तो दोस्तों ये यूनिट थी, इसका टेस्ट हमने ख़त्म कर दिया। इसके अलावा अब ये पूरी जितना भी सिलेबस है M P P S C prelims 2020 का, उसके हिसाब से जितने भी टेस्ट थे वो सब कंप्लीट करा दिए गए। कुछ टेस्ट के हमने दो दो वीडियो डाले, उसे जाकर के जरूर देखिए। ठीक है, यूनिट नाइन यूनिट टेन को रिवाइज कर लीजिएगा। हमारे वीडियो से वन लाइनर के तौर पर है, ज़्यादा समय नहीं दिया गया है, चार चार तीन तीन मिनट में एक एक वीडियो ख़त्म किया है। ठीक है, जाकर के ज़रूर देखिएगा। कुछ शॉर्ट जी के ट्रिक है वो भी देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। और क्योंकि जब आप क्वेश्चन का आंसर लगाते हैं तो उसमें कन्फ्यूज़न हो जाता है आपको ऑप्शन में, तो ट्रिक होती है, ट्रिक आपको हमेशा आगे ले जाती है, कुछ लोगों से आगे रखती है। अगर आपको आगे रहना है तो आपको ट्रिक बनानी पड़ेगी, या तो आप अपने दिमाग में एक माइक्रो प्रोसेसर को फिट करवा लीजिए जो हमेशा फास्ट चले, एक रोम डलवा लीजिए ताकि आपकी मेमोरी हमेशा स्थायी बनी रहे। ठीक है, तो ऐसा अगर आप नहीं कर सकते तो आपको ट्रिक बनानी पड़ेगी और लगातार रिवीजन करते रहना पड़ेगा। तो अगर दोस्तों हमारा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much for watching.